3 मई के बाद जो है वो धीरे धीरे एग्जिट प्लान जो है काम करेगा, बाकी दफ्तर इत्यादि जब खुलेंगे। लेकिन स्टूडेंट्स जो हैं वो डिस्टेंसिंग करना बहुत आसान काम नहीं है, इसलिए जब तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं चलता तब तक जो है स्टूडेंट्स स्कूलों में आना भी संभव नहीं है। इसलिए हम विचार कर रहे हैं, जैसे हमने एग्जामिनेशन के लिए तो आदेश दे दिए हैं शिक्षा बोर्ड को कि वो जो पेपर रहता था, सिर्फ एक ज्योग्राफी का पेपर जो है रहता था प्लस टू का, उसका एग्ज़ाम लेंगे जब नॉर्मल स्थिति होगी। कंप्यूटर साइंस और वोकेशनल सब्जेक्ट्स जो हैं उनके प्रोरेटा बेसिस पर या टीचर्स की जो है वो पूरे साल भर जो पढ़ाई की है उसके आधार पर जो असेसमेंट है, इंटरनल जो एग्जामिनेशन हुए हैं, प्री बोर्ड एग्जामिनेशन हुए हैं, उसके आधार पर जो है वो मार्क्स देंगे, वो बोर्ड एक्सेप्ट करेगा। और उसकी जो है वो हम सब ब्लॉक हेडक्वार्टर्स पर जो है वो पेपर्स चेक करने के लिए भेजेंगे और वो सीधा उसकी एफ आर इत्यादि लग रही है, वो ऑलरेडी काम शुरू है, तो हम मई में जो है वो रिजल्ट निकाल देंगे। इसके अतिरिक्त हम ऑल इंडिया रेडियो के साथ भी जो है वो हमारी एग्रीमेंट हो गया है, लेकिन अभी तक कितना स्लॉट मिलेगा उसकी सारी डिटेल्स जो है बन, बन रही हैं। लेकिन स्कूल कैसे खोलेंगे उसके लिए प्लान अभी बनाने की आवश्यकता है, क्योंकि कुछ जो इंटीरियर के स्कूल हैं, प्राइमरी स्कूल हैं, वहाँ बच्चे बहुत कम हैं, वहाँ संभावना हो सकती है कि वहाँ पर जो है हम स्कूल खोल सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर डिस्टेंसिंग जो है वो आसान काम है। जहाँ 10 बच्चे हैं या 15 बच्चे हैं, दो-दो कमरे हैं हमारे पास, तो आसान। लेकिन कुछ स्कूल ऐसे हैं जहाँ बहुत ज़्यादा बच्चे हैं, वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग कैसे मेंटेन होगी उसके लिए अभी प्लान जो है 3 मई को जब तय होगा तब करेंगे। और ऑल इंडिया लेवल पर भी यूजीसी ने एक कमेटी बनाई है, उन्होंने शिक्षा का कैलेंडर जो है वो रिवाइज करके जो है कुछ रिकमेंडेशंस की हैं। जो हमारे मानव संसाधन मंत्री हैं उनके साथ बात होगी, फिर सारे हिंदुस्तान में जिस प्रकार से उसके व्यवस्था करेंगे, हिमाचल में भी वैसी व्यवस्था करेंगे।